Windows 11 में task bar left side, right side, down side, up side कहां पे भी सेट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि कैसे इसको सेट करना है। पहले तो GUI interface में ये सेटिंग नहीं दी गई, इसीलिए आपको टाइप करना होगा regedit in the run box and then press करना होगा ओके, क्लिक करना है यस पे और फिर इस रजिस्ट्री की पे नेविगेट करना है। H key current user, software, Microsoft, Windows, current version, Explorer, stuck rex 3। Right click करना है सेटिंग्स पे और फिर मॉडिफाई कर देना है। मॉडिफाई करने के बाद यहाँ पे ध्यान से देखना कि फिफ्थ कॉलम जो है 1 2 3 4 5, फिफ्थ कॉलम और सेकेंड रो, यहाँ पे आपको ये सेटिंग मिलेगी। 0 1 मतलब टॉप होता है, तो करंटली मेरा जो टास्क बार है वो टॉप पे है, इसीलिए 0 1 है। अगर मुझे इसको Bottom में लाना है तो मैं इसको कर्सर को पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना है 0 1 के आगे Left साइड में डिलीट प्रेस करना है। डिलीट प्रेस करने के बाद 0 3 टाइप करना है, जो कि Bottom की साइड मेरा टास्क बार मूव करेगा। ओके पे क्लिक करना है और फिर रजिस्ट्री क्लोज कर देनी है। अभी फिर भी ये टास्क बार मूव नहीं हुआ तो और एक स्टेप आपको फॉलो करना है, Right क्लिक करना है टास्क बार पे और फिर जाना है टास्क मैनेजर में। टास्क मैनेजर में विंडोज एक्सप्लोरर आपको सर्च करना है, जो कि हमेशा नीचे की साइड होता है। विंडोज एक्सप्लोरर पे आप क्लिक करेंगे और फिर रीस्टार्ट कर देंगे। सो, आपका जो टास्क बार है अभी वो डाउन साइड आ गया है। ऐसे ही आप इसको रजिस्ट्री में चेंजेस करके left side, right side, up, down जो भी आप सेट करना चाहते हैं वैसे सेट कर सकते हैं। इसकी सेटिंग्स जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आपके हिसाब से आप सेट कर सकते हैं। तो बस इतना ही था इस वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक, लाइक करना, शेयर करना और Subscribe कर देना। Thanks and bye bye.